A very good morning guys and एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हर एक दिन की भांति आज भी हम लोग आज के करंट अफेयर्स का डिस्कशन करेंगे और आपको पता है साथ में आपके लिए चटपटा एक्स्ट्रा मसाला होता है और वो एक्स्ट्रा मसाला क्या करेगा, आपके एग्जाम को काफ़ी ईजी बना देगा। जब भी आप एग्जाम्स देने जाइएगा, I hope कि आप में से बहुत सारे लोगों का सी एच एस एल की एग्जाम डेट आ गई होगी, तो अच्छे से तैयार हो जाएं और रेडी रहें। मैंने आपको पहले भी बता रखा था कि करंट अफेयर्स आपको करना है, एक दो दिन में आपको मंथली का मार्च वाला भी वीडियो मिल जाएगा। ओके, तो उसे भी आप लोग देख लीजिएगा आराम से। साथ ही साथ पिछले मंथ का भी आपको देखना है तो जाइए प्लेलिस्ट को सर्च करके देख लीजिए। ओके, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद, और ठीक है दोस्तों, तो हम बहुत कम समय में आज के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। और आपको पता है कि जो भी लोग नए होते हैं उनसे मेरा एक रिक्वेस्ट रहता है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए ताकि आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके दोस्तों, तो आइए हम लोग जानते हैं कि आज के करंट अफेयर्स में आपके लिए क्या-क्या है। तो सबसे पहले हमेशा की तरह आज का एजेंडा हम लोग देखते हैं, जिसमें इंटरनेशनल न्यूज़ आपके लिए रहेगा, उसके बाद नेशनल न्यूज़ है, फिर इंपॉर्टेंट इंडेक्स के बारे में है, फिर इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट के बारे में है, कुछ डेज के बारे में है, कुछ समझौते जो हुए वैश्विक स्तर पर उसके बारे में है, साथ ही साथ कुछ अवार्ड्स एंड ऑनर्स के बारे में है कि कौन-कौन से पुरस्कार किनको किनको मिले हैं। ओके, तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स को। तो आइए दोस्तों, आपके दिन की शुरुआत करते हैं हम लोग इंटरनेशनल न्यूज़ से कि सोनल भूचर एक भारतीय अमेरिकी महिला हैं जिनके नाम पर अमेरिका के टेक्सास, टेक्सास एक जिला है अमेरिका में, प्राथमिक विद्यालय का नाम दिया गया है। ओके दोस्तों, आइए दूसरे न्यूज़ को देखते हैं। अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडेन ने रंगा पुट्टागुंटा को भारतीय अमेरिकी महिला को संघीय न्यायाधीश के रूप में मनोनीत करने की घोषणा की है। आप लोगों के दिमाग में बहुत सारा प्रश्न उठता रहता है कि बहुत सारे देशों में, खासकर विदेशों में, भारतीय लोगों का जलवा क्यों मचा हुआ है, तो मैं उसे डिटेल से अंदर बताऊंगा, आप लोग हमारे साथ बने रहिए। चलिए अगले को देख लेते हैं। अगला न्यूज आपके लिए है कोरोना वायरस के खिलाफ दुनिया का पहला पशु टीका, मतलब अब जानवरों के लिए भी टीका आ गया है, रूस के द्वारा लाया गया और उसका नाम कार्नीबैक कोव रखा गया है। क्या? कार्नीबैक कोव। ठीक है, आगे इसके बारे में और हम जानेंगे। हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 जारी की है और इसमें किस किस देश की रैंकिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो भी हम लोग आगे अच्छे से पढ़ेंगे। अब नेशनल न्यूज़ को देख लेते हैं कि एक अप्रैल मतलब कल ही ओडिशा का स्थापना दिवस मनाया गया। ओके, और वर्ष 2019 के लिए रजनीकांत को इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, very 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 must important है, आप लोग मार्क कर लीजिएगा इसको इंपॉर्टेंट के रूप में। अगला है, ओडिशा राज्य सरकार ने ओडिशा के गजपति जिले में स्थित महेंद्रगिरी को एक दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व बनाने का प्रस्ताव दिया है। ओके, अगला न्यूज है, भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन संयुक्त रूप से दिल्ली में किया गया है। तो आइए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट.
शुरू करने से पहले कुछ बातें मैं और आपको बता दूं। ये आपको दिख रहा होगा ऊपर टेलीग्राम चैनल का लिंक, तो आप यहाँ ज्वाइन कर लीजिए, आपको इधर Pdf मिल जाएगा। ओके, साथ ही साथ ये आपको वेबसाइट दिख रहा है, इस पर यदि आप लोग जाइएगा, ट्रैवल कीजिएगा तो आपको आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स मिल जाएंगे। ओके, काफ़ी सलीके से नोट्स बनाया हुआ है, बस आपको क्या करना है, अपने कॉपी पर नोट डाउन करना है। ओके दोस्तों, और कुछ बातें मैं बता दूँ, नहीं चलिए सही है। अब आइए पहले प्रश्न को देख लेते हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय अमेरिकी महिला को संघीय न्यायाधीश के रूप में मनोनीत करने की घोषणा की है। तो अभी अभी जैसा कि आपने ऊपर पढ़ा कि रंगा पुट्टा गुंटा, किन्हें रंगा पुट्टा गुंटा को अमेरिकी राष्ट्रपति जो कि अभी जो बाइडेन है उनके द्वारा संघीय न्यायाधीश के रूप में मनोनीत करने की घोषणा की गई है। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, हिंदू कैलेंडर के अनुसार अभी चैत्र का महीना चल रहा है, जो कि हिंदुओं के लिए पहला महीना होता है। तो यदि आपको बैकग्राउंड में कुछ चैता, जिसे आप लोग बोलते हैं, बोला जाता है ग्रामीण रूप में, यदि आपको सुनने को मिल जाएगा तो आप लोग एंजॉय कीजिएगा उसको भी साथ में, ठीक है। तो आइए अब प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न हमारा है, ये आपने देखा रंगा पुट्टा गुंटा को, ये है रंगा पुट्टा गुंटा जी। देखिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये जानेंगे कि कोई भी विदेश है, ठीक है, जैसे सिर्फ भारत हमारा देश है, बाकी जितने बचे सारे विदेश है, ठीक है। तो विदेश में जो इंडिया वाले हैं वो कैसे राज कर रहे हैं। वैसे तो आप लोग काफ़ी समझदार हैं, आप लोग को समझ आ रहा होगा कि क्यों विदेश में हमारे देश के लोग राज कर रहे हैं। तो दोस्तों जिस समय स्वतंत्रता के समय, जिस समय यूके का सारा विश्व प्रशासन था इंग्लैंड का, तो उस समय बहुत सारे लोग इधर से उधर हुआ करते थे, ठीक है। तो जो लोग पहले से मान लीजिए दास के रूप में ले जाया करते थे यहाँ से, इंडिया से विदेश में ले गए, ठीक है, और वो लोग वहीं निवासी कर हो गए। तो बहुत सारे राज्य में आपको क्या मिलेंगे, सॉरी बहुत सारे देश में आपको क्या मिलेंगे, खासकर बिहार यूपी वाले आपको ज़्यादा मिलेंगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको पता होगा कि पहले का जो बंगाल रीजन था उसमें बिहार यूपी वाले ही ज़्यादा थे और इंग्लैंड अंग्रेज लोग सबसे ज़्यादा यहीं शासन किए थे, तो अधिकतर लोग यहीं से होंगे। अभी आपको कुछ दिन पहले ये भी देखने को मिला होगा कि एक राज्य के राष्ट्रपति साहब भोजपुरी में बात कर रहे थे मोदी जी के साथ, ठीक है। तो वो हम लोग पहले से उधर जाकर बसे हुए हैं, तो इसलिए वो भारतीय मूल के होते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा वो भारतीय नहीं होते हैं, वो भारतीय मूल के होते हैं। इसका मतलब कि उनके नानी, उनके पापा, उनके चाचा, पापा नहीं, उनके दादा और ऊपर वाले पीढ़ी, ये सब इंडिया के होते हैं, ठीक है। ये होते हैं भारतीय मूल के व्यक्ति। बाकी आपको सारी बातें पता होगी। अब आइए एक्स्ट्रा मसालों को देखते हैं। एक्स्ट्रा मसाला का पहला प्रश्न है कि अप्रैल में होने वाले वर्चुअल क्लाइमेट समिट 2021 का मेज़बानी कौन सा देश करेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये कुछ दिन पहले कराया गया था आप लोगों को कि यूएसए में ही, कहाँ, अमेरिका में ही अप्रैल में होने वाले वर्चुअल क्लाइमेट समिट 2021 का मेज़बानी किया जाएगा। ओके, एक बात और, अमेरिका बहुत सारे देश के लोगों को बुलाया है, तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को भी बुलाया है। ओके, साथ ही साथ एक बात और, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न यहाँ लिखा नहीं है, कॉप ट्वेंटी सिक्स, क्या कॉप ट्वेंटी सिक्स मतलब क्लाइमेट के एक्शन के लिए, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए जो हर साल किया जाता है सम्मेलन, जिसे आप लोग कॉप के नाम से जानते हैं, वो इस वर्ष कहाँ होगा? तो कॉप 26 इस वर्ष कहाँ होगा? यूके में ही होगा। कहाँ होगा? इंग्लैंड में होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं कि अमेरिकी सीनेट ने किस भारतीय अमेरिकी को राष्ट्रपति बाइडेन सर्जन जनरल के रूप में पुष्टि की है? तो ये प्रश्न भी कुछ दिन पहले आपको कराया गया था और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों शायद आपको पता हो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। चलिए मैं ही बता देता हूँ, इस प्रश्न का सही उत्तर है विवेक मूर्ति। क्या? विवेक मूर्ति। विवेक मूर्ति को जो राष्ट्रपति हैं अमेरिका के जो बाइडेन, उनके सर्जन जनरल के रूप में पुष्टि की गई है। ओके, अगला प्रश्न है, कैबिनेट एजेंसी में प्रतिनिधित्व कर गृह मंत्री बनने वाली अमेरिकी मूल की पहली नागरिक कौन बनी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है डेव हॉलैंड। क्या दोस्तों? Dave Holland. तो डेव हॉलैंड कैबिनेट एजेंसी में प्रतिनिधित्व कर गृह मंत्री बनने वाली अमेरिकी मूल की पहली नागरिक बनी है। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न है कि हाल ही में नासा के कार्यवाहक चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सॉरी प्रश्न है, आप लोग मार्क कीजिएगा। नासा के कार्यवाहक चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में माला अडिगा, किन्हें? माला अडिगा जी को नियुक्त किया गया है। ठीक है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये नाम है, आप लोग याद रखिएगा। ओके, चलिए अब अगले प्रश्न को हम लोग देख लेते हैं। अब आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं कि वर्ष 2019 के लिए इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? देखिए दोस्तों, ये पुरस्कार जो है 2019 के लिए, लेकिन मिला कब है? 2021 में। ओके, दो साल का गैप है। और ये इन्फॉर्मेशन किसके द्वारा दी गई है आप लोगों को या हम लोगों को? तो श्री प्रकाश जावड़ेकर जी के द्वारा। ओके, तो उनके द्वारा ये बताया गया कि 2019 के लिए इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से रजनीकांत जी को सम्मानित किया गया है। और उस भारत में शायद ही कोई ऐसा होगा जो रजनीकांत को न जानता होगा। ठीक है, हिंदी फिल्म के भी सुपरस्टार, साउथ फिल्म के भी सुपरस्टार, साउथ में इन्हें, साउथ के फिल्म इंडस्ट्री में या साउथ के रीजन में इन्हें थलाइवा कहा जाता है। थलाइवा का मतलब होता है भगवान। ओके, तो इन्हें भगवान के नाम से भी जाना जाता है साउथ में। ठीक है, रजनीकांत के बारे में आपको पता ही होगा, रोबोट फिल्म इनका काफ़ी पॉपुलर था, बहुत सारा मूवी इनका पॉपुलर था। आइए अब कुछ आपके लिए एक्स्ट्रा मसाला लाया गया है जिसका क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो उन प्रश्नों को देख लेते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया? और शायद आप लोग को पता हो किसे, चलिए मैं बता देता हूँ, कंफ्यूज नहीं करना है। आप लोगों के लिए एक सिंगल वीडियो लाया जाएगा जिसमें जितने भी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं खासकर इंटरटेनमेंट के लिए, उसका सब आपको बताया जाएगा उसमें। ठीक है, तो पहले इस प्रश्न का उत्तर दे दीजिए कि बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया है। चलिए मैं बता देता हूँ, और इस प्रश्न का सही उत्तर है Tanhaji the unsung warrior. Okay, आप लोगों ने शायद ये मूवी देखी भी हो, अजय देवगन जी की काफ़ी फेमस मूवी है, इसीलिए उस मूवी को Dada Saheb Phalke international film festival में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया। देखिए दो फिल्म फेस्टिवल है, एक Dada Saheb Phalke international film festival, ठीक है, और ये दादा साहब फाल्के पुरस्कार है, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। शायद आपको पता हो पचासवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था?
हमारे महानायक, सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी को, ठीक है। और इक्यानवे से किन्हें सम्मानित किया गया? तो रजनीकांत साहब को। आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, याद रखिएगा। ओके, अब आइए अगले प्रश्न को देखते हैं कि हाल ही में संपन्न हुए इक्यानवे international film festival of India में किस फिल्म ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है? ठीक है, तो international film festival of India जो ये कहाँ होता है? बहुत दिनों से गोवा में होते आ रहा है। और चूंकि ये इक्यावनवा वर्जन है तो आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है ये भी पूछ दे कि इस वर्ष जो international film festival of India हुआ है वो इसका कौन सा एडिशन था, तो कौन सा होगा? इक्यावनवा होगा। ठीक है, तो किस फिल्म ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है? और इस फिल्म, इस प्रश्न का सही उत्तर है इनटू द डार्कनेस। क्या? इनटू द डार्कनेस। और एक फोकस कंट्री होता है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है कि फोकस कंट्री किसे रखा गया था, तो ये भी याद रखिएगा बांग्लादेश को। अभी बांग्लादेश काफ़ी लाइमलाइट में है, तो बांग्लादेश से संबंधित जितना भी न्यूज़ होगा टोटल आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं कि हाल ही में सड़सठवें राष्ट्रीय पुरस्कारों की घोषणा की गई है, किसने सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार जीता है? मतलब कि सड़सठवें राष्ट्रीय पुरस्कार में हिंदी फिल्म का पुरस्कार किसने जीता है, बेस्ट हिंदी फिल्म। अरे ये तो कल ही आपको कराया गया था। इस प्रश्न का उत्तर क्या है, मैं ही बता दूं? चलिए मैं ही बताता हूँ। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार जीता है छिछोरे ने। सुशांत सिंह राजपूत को एक ट्रिब्यूट आप मान सकते हैं। वैसे मूवी भी काफ़ी बढ़िया थी। ओके, आप लोग फिर से जाकर देखिए, आपको काफ़ी इंस्पायरेशन मिलेगी उस मूवी से। ओके, अब अगले प्रश्न को देखिए कि राष्ट्रीय पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में किसे सम्मानित किया गया? मतलब नेशनल अवार्ड सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री को किसे दिया गया है, मतलब नेशनल अवार्ड बेस्ट एक्ट्रेस किसे मिला है, आप लोग समझ सकते हो ये सारी बातें। तो ये मिला है किन्हें? कंगना रनौत जी को। किस मूवी के लिए? पंगा, मणिकर्णिका जैसी मूवी के लिए। ओके, अगला है नेशनल अवार्ड में बेस्ट एक्टर का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये दो लोगों को मिला है, आप लोग ध्यान रखिएगा दोनों का नाम। एक साउथ के हैं जिनका नाम क्या है, धनुष है, और एक इंडियन अपने मतलब हिंदी फिल्म के हैं, उनका नाम क्या है, मनोज बाजपेयी जी, भोसले मूवी के लिए। ओके, तो आप लोग ध्यान रखिएगा इन दोनों को, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। और ख़ासकर आपको मनोज बाजपेयी जी का नाम याद रह जाएगा, लेकिन साउथ के जो धनुष हैं उनका नाम याद नहीं रह पाएगा, तो इसलिए उन पर भी काफ़ी आपको गौर करना है। ओके दोस्तों, अब आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। ये था हमारा दूसरा प्रश्न। अब अगला प्रश्न है कि 1 अप्रैल को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया जा रहा है? तो ओडिशा को। किसका दोस्तों? ओडिशा का स्थापना दिवस 1 अप्रैल को मनाया जा रहा था, ठीक है, मतलब कल इसका स्थापना दिवस मनाया गया। और आपको पता होगा कि ओडिशा भी काफ़ी न्यूज में रहता है हमेशा। क्यों? क्योंकि ओडिशा में 2023 में क्या होने वाला है? हॉकी वर्ल्ड कप होने वाला है। और आपको पता होगा, क्या पता है आप लोगों को कि ओडिशा के राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम का निर्माण कार्य चल रहा है और उसी में 2023 में वर्ल्ड कप होगा हॉकी का, ठीक है। तो आप लोग ओडिशा से संबंधित भी बातें याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होता है। और 2019 में भी शायद हॉकी वर्ल्ड कप यही हुआ था, ओडिशा में हुआ था। एक बात और, जब ओडिशा की बात आ ही गई है तो ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में पहला university Khelo India university games की मतलब पहला संस्करण उड़ीसा के राजधानी भुवनेश्वर में ही हुआ था। ओके, तो इन सारी बातों को आप लोग ध्यान रखिएगा। अब एक्स्ट्रा मसाला के प्रश्नों को देखते हैं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। आइए थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाए कि हाल ही में राजस्थान का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो ये 30 मार्च को। कब दोस्तों? हाल फिलहाल में सब मनाया गया है। तो 30 मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया। महाराष्ट्र का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो 1 मई को। होता है कि जब भी नया राज्य बना, ठीक है, तो 1 मई 1960 को महाराष्ट्र नया राज्य के रूप में उभरा था, तो इसलिए महाराष्ट्र का स्थापना दिवस 1 मई को मनाया जाता है। ठीक है, किस राज्य को जनमत संग्रह से मिलाया गया? तो जूनागढ़। आप लोग ध्यान रखिएगा, आज़ादी के समय जूनागढ़ को जनमत संग्रह से मिलाया गया था। ठीक है, और विलय पत्र के द्वारा जम्मू कश्मीर शामिल हुआ था। ओके दोस्तों, भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन था? ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पोट्टी श्री रामुलु का नाम आप लोगों ने सुना होगा। यह आंध्र प्रदेश के तेलुगु भाषा के थे और आंध्र प्रदेश ही भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य था। ठीक है, और पोट्टी श्री रामुलु की मौत भी हो गई थी, इसके लिए छप्पन दिनों तक उपवास रखे थे उन्होंने। ठीक है, बिना कुछ खाए पिए आमरण अनशन पर बैठे थे, इसलिए फिर भाषाई आधार पर एक अलग राज्य बनाना पड़ा। ओके दोस्तों, अगला है कि किस समिति के द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग को खारिज कर दिया गया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जेवीपी कमेटी। कौन सा दोस्तों? जेवीपी कमेटी, मतलब जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। तो जेवीपी समिति। ओके, आइए दोस्तों अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं कि किस भारतीय अमेरिकी महिला के नाम पर अमेरिका के टेक्सास में प्राथमिक विद्यालय को नाम दिया गया है। जिस तरह से भारत में बिहार है, उसी तरह से अमेरिका में क्या है? टेक्सास है। ओके, तो अमेरिका के टेक्सास में किनके नाम पर प्राथमिक विद्यालय को नाम दिया गया है? तो ये सोनल बुचर के नाम पर। किनके नाम? सोनल बुचर। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है क्योंकि भारतीय मूल की है। ठीक है, भारतीय नहीं है, भारतीय मूल की है। और ये क्या कहानी थी ये मैंने आपको काफ़ी अच्छे से ऊपर समझा चुका हूँ। ठीक है, अब आइए एक्स्ट्रा मसाला को देखते हैं। चटपटा एक्स्ट्रा मसाला है आपके लिए कि हाल ही में किस देश ने कोविड राहत योजना को बढ़ावा देने के लिए हेल्प इज हियर टूर करने की शुरू करने की घोषणा की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? यूएसए, अमेरिका। ओके, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद व्हाइट हाउस में दक्षिण एशिया के वरिष्ठ निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो चलिए एक प्रश्न आपके लिए भी, इस प्रश्न का उत्तर आपको क्या करना है, नीचे कमेंट कर देना है। ओके, अगला है, कैबिनेट एजेंसी में प्रतिनिधित्व कर गृह मंत्री बनने वाली अमेरिकी मूल की पहली नागरिक कौन बनी है? और एक ही प्रश्न आपको दो दो बार आपके सामने आ गया है। प्रश्न को फिर से सुनिए, कैबिनेट एजेंसी में प्रतिनिधित्व कर गृह मंत्री बनने वाली अमेरिकी मूल की पहली नागरिक कौन बनी है? तो डेव हॉलैंड। ठीक है दोस्तों, हाल ही में नासा के कार्यवाहक चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आप माला डीगा जी। ओके, भारत ने दो M Q A B Sea Guardian drone, simple सा कि भारत ने सी गार्जियन ड्रोन किस देश से हासिल किया है? तो इस प्रश्न का भी सही उत्तर होगा अमेरिका।
ओके दोस्तों, तो ये था ये प्रश्न और ये है सोनल भूचर जी, जिनके नाम पर टेक्सास में एक प्राथमिक स्कूल का नाम रखा गया है। अब आइए अगले प्रश्न को देखते हैं कि भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का संयुक्त रूप से उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दिल्ली में। कहाँ? हमारी जो राजधानी है दिल्ली में भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन संयुक्त रूप से किया गया है। इसका मतलब क्या है कि इंडिया और कोरिया काफ़ी, मतलब ये सब होता है शो ऑफ करना कि हम लोग का दोस्ती काफ़ी मजबूत है, ठीक है। चलिए, तो ये सारी बातें थी, इसमें और ज़्यादा कुछ बताने को है नहीं। एक्स्ट्रा मसाला को हम डायरेक्टली देखेंगे कि क्या-क्या प्रश्न है आपके लिए इंपॉर्टेंट। कि एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आप लोगों ने इस प्रश्न को हाल ही में पढ़ा है कि इसे दर्शकों के लिए खोला गया था। तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है Indira Gandhi memorial tulip garden. क्या? Indira Gandhi memorial tulip garden, और ये कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। ओके, विश्व का सबसे पहला, सॉरी, विश्व का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज किस नदी पर बनाया जा रहा है? आर्क मतलब धनुष के शेप का, इस तरह से। तो विश्व का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज चेनाब नदी पर, कहाँ? चेनाब नदी पर बनाया जा रहा है। ओके दोस्तों, अगला है कि भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो रानीखेत उत्तराखंड। रानीखेत उत्तराखंड, ध्यान रखिएगा आप लोग, मतलब फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर। अब अगला प्रश्न है, तो ये था कि वन चिकित्सा केंद्र मतलब फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर, इसका उद्घाटन किया गया था रानीखेत उत्तराखंड में। अगला है कि भारत का पहला नेशनल पार्क, तो ये कौन था? सा हैली नेशनल पार्क, जिसे आप लोग जानते थे, 1936 में स्थापित हुआ था, या फिर इसे एक नाम और है इसका क्या है? Jim Corbett national park. Okay, एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में, और उसका नाम क्या है? किबुल लामजाओ, ठीक है, या केबुल लामजाओ, जो आप लोग याद रखिए। ओके दोस्तों, तो ये था हमारा अगला प्रश्न। अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं कि हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, क्या? ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, मतलब आप लोग मान सकते हैं कि जो लिंगानुपात होता है उस पर एक रिपोर्ट है, ठीक है, 2021 जारी की है। 156 देशों के बीच भारत का कौन सा स्थान दिया गया है? तो हमारा हाल काफ़ी बुरा है, 156 देश में हमारा रैंकिंग 140 है। क्या है? 140 है। ओके, अब आइए एक्स्ट्रा मसाला को देख लेते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? आइसलैंड। हमेशा आपको कोई भी रिपोर्ट होगा उसमें आइसलैंड, नॉर्वे, यही सब आपको टॉप पर दिखेगा, ठीक है। तो यदि आइसलैंड, नॉर्वे वगैरह में कोई ऑप्शन हो तो आप लोग टिक करके आराम से आ सकते हैं। ओके, चलिए अगला है कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020 में भारत किस स्थान पर था? ये 2021 है, इसमें 140 और 2020 में 112, कितना? 112, ध्यान रखिएगा, दोनों में कंफ्यूज नहीं करना, ये 2020 का था। अगला है कि हाल ही में आई वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? तो इसमें भारत की रैंकिंग एक सौ उनचालीस है, ठीक है। अगला है कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो इसमें भारत की रैंकिंग पाँचवा था। ओके, अगला है कि ease of doing business report कौन तैयार करता है? तो ये कई बार आपको बताया गया है, कौन? वर्ल्ड बैंक, ठीक है। और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर या मुख्यालय कहाँ है?
वाशिंगटन डीसी में है। चलिए अगला है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो इसमें भारत की रैंकिंग 94, चौरानवे। ओके, ध्यान रखिएगा ये सारे प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक ना एक के सेट में ये प्रश्न छपेगा। क्या होगा दोस्तों? 100% छपेगा। और सी एच एस एल के एग्जाम आने वाले हैं, 12 तारीख से स्टार्ट है। तो चलिए आप लोग आराम से इत्मीनान से पढ़ते चलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सारे प्रश्न हैं। आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। ये था हमारा इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021, जिसमें भारत की रैंकिंग 140 है, 140 और एक सौ उनचालीस भी एक है किसका? वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में। ओके, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। अब अगले प्रश्न को देखते चलते हैं। अब देखिए दोस्तों, पशु के लिए भी मतलब जानवरों के लिए भी कोरोना वायरस का टीका आ गया है। आइए उसके बारे में जानते हैं कि कोरोना वायरस के खिलाफ दुनिया का पहला पशु टीका रूस में पंजीकृत किया गया, उसका नाम क्या दिया गया है? आपको पता होगा दोस्तों कि मेन रूप से ग्लोबल पर मतलब कि पूरे विश्व स्तर पर, वैश्विक स्तर पर कोरोना वायरस का सबसे पहला टीका रूस ही लाया था। कौन लाया था? रूस ही। और उसका नाम क्या था? स्पुतनिक भी। ठीक है, स्पुतनिक भी उसका नाम था। और फिर से पहला पशु टीका कोरोना वायरस के लिए रूस ही लाया है, लेकिन उसका नाम क्या है? उसका नाम है कार्निवैक कोव। क्या दोस्तों? कार्निवैक कोव। तो ओके दोस्तों, ये आपको दिख रहे होंगे रूस के राष्ट्रपति साहब जी व्लादिमीर पुतिन। ठीक है, आइए अगले प्रश्न को देख लेते हैं, जो कि एक्स्ट्रा मसाला का प्रश्न है कि रसिया के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है? तो अभी इसकी चर्चा हो चुकी थी, स्पुतनिक। ठीक है, कौन सा देश प्रयोग के लिए कोरोना वायरस वैक्सीन रजिस्टर करने वाला दुनिया का पहला देश बना था? तो ये तो रसिया ही था, आपको रसिया साहब दिख रहे होंगे, मतलब रसिया के जो मेन जी वो। अगला है कि भारत का पहला स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? तो ये है कोवैक्सीन। क्या है दोस्तों? कोवैक्सीन। किसके किसके द्वारा बनाया गया है? तो आई सी एम आर और भारत बायोटेक के साथ मिलकर। ठीक है, तो आई सी एम आर और भारत बायोटेक के साथ एक वैक्सीन बनाया गया था जिसका नाम है कोवैक्सीन। और अभी तक आज की रिपोर्ट को माने तो लगभग 7 करोड़ लोगों को, कितना? 7 करोड़ लोगों को ये वैक्सीन लगाया जा चुका है और बहुत सारे देशों में भी भेजा जा चुका है मोदी जी के द्वारा मैत्री पहल के तहत। ठीक है, वैक्सीन मैत्री पहल के तहत। ओके दोस्तों, अगला है कि किस देश ने किस देश के कोविड नाइन्टीन हेल्थ केयर श्रमिकों की मदद के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक ने एक बिलियन डॉलर के ऋण देने की मंजूरी प्रदान की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? रसिया। इस प्रश्न का भी उत्तर क्या है? रसिया। मतलब कि ये जितने भी प्रश्न हैं एक को छोड़कर सारा का नाम क्या है? रसिया। स्पुतनिक भी मतलब रूस से संबंधित ही सारे प्रश्न थे। ओके, तो ये था हमारा ये प्रश्न। अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं कि ओडिशा राज्य सरकार ने उड़ीसा के किस जिले में स्थित महेंद्रगिरी को एक दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व बनाने का प्रस्ताव दिया है? सबसे पहले तो आपको एक कमेंट करना है कि उड़ीसा का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है। ठीक है, क्योंकि दूसरा तो महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी वाला बनेगा, तो पहला कौन था? तो चलिए आप लोग बताइएगा वो, मैं दूसरा बताता हूँ। दूसरा का नाम होने वाला है गजपति। क्या? गजपति। ठीक है, गजपति जिले में स्थित है महेंद्रगिरी और वहाँ दूसरा बायोस्फीयर रिजर्व बनाया जाएगा। आइए अब एक्स्ट्रा मसाला को जानते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ बातें हैं नहीं कि उड़ीसा की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो उड़ीसा की दूसरी सबसे ऊंची चोटी यही है, कौन सा?
अरे अभी तो मैंने आप लोगों को बताया महेंद्रगिरी। ठीक है, अगला है कि उड़ीसा का पहला बायोस्फीयर रिजर्व का नाम क्या था? तो चलिए ये प्रश्न भी आपके सामने आ गया है, तो चलिए मैं ही बता देता हूँ, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व। कौन सा? सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व। अब आपको कमेंट में कुछ नहीं करना है, जो आगे आने वाले प्रश्न होंगे वो सिर्फ आपको कमेंट करना है। और आपको पता होगा कि Simlipal national park, Bhitarkanika national park, ये बार बार पूछता है कि ये सारे नेशनल पार्क कहाँ हैं, तो ये सारे नेशनल पार्क उड़ीसा में हैं। कहाँ? उड़ीसा में है। अगला, आधुनिक उड़ीसा राज्य की स्थापना एक राज्य के रूप में कब हुई थी? तो 1 अप्रैल 1936। और अभी आप लोगों ने पढ़ा कि उड़ीसा राज्य की स्थापना को हम लोग उत्कल दिवस के रूप में जानते हैं। क्या? उत्कल दिवस में। ठीक है, अगला है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा पहले विश्व कौशल विकास केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो ये भी उड़ीसा के द्वारा। ठीक है, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में ही। तो उड़ीसा काफ़ी लाइमलाइट में है, ये तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ और इससे संबंधित दो तीन फैक्ट्स भी आपको मैं पहले भी दे ही चुका हूँ। ठीक है, तो आप लोग चिंता ना करिए, बस आराम से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को, एक्स्ट्रा फैक्ट्स को अपने कॉपी में लिखते चलिए। ओके दोस्तों, आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है question of the last day, मतलब वैसा प्रश्न जो आपसे कल पूछा गया था और आप में से कुछ लोगों ने उसका सही सही जवाब दिया था। प्रश्न था कि हाल ही में किस देश ने आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या था? सिंगापुर। क्या? सिंगापुर। ठीक है, बहुत सारे लोगों द्वारा काफ़ी सही सही उत्तर दिया गया है। इन सारे लोगों को साथ ही साथ में जितने भी हमारे चैनल से, हमारे ग्रुप से लोग जुड़े हुए हैं, उन सभी को आगे आने वाली सभी एग्जामों के लिए ऑल द बेस्ट। सभी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करते रहें। साथ ही साथ जो भी प्रश्न आपसे पूछा जाए, जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरा नम्र निवेदन है, प्लीज़ कमेंट किया कीजिए, आपका ही फ़ायदा होगा। ओके, हंड्रेड परसेंट ये चांसेज है कि जो प्रश्न का उत्तर आप कमेंट यहाँ कर दोगे, आप भूलिएगा नहीं। यदि आपके सामने ऑप्शन आ गया तो उस प्रश्न को आप आसानी से टिक कर पाओगे। ओके दोस्तों, तो फाइनली हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, मतलब वैसा प्रश्न जिसका उत्तर आपको क्या करना है, कमेंट में देना है। अब देखते हैं कि आज कौन-कौन से लोग प्रश्न का उत्तर दे पाते हैं। प्रश्न है कि 2 अप्रैल 2020 को केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस के दृष्टिगत इसे ट्रैक करने हेतु सार्वजनिक निजी भागीदारी से विकसित एक मोबाइल ऐप आरोग्य सेतु की शुरुआत की। ऐप कितनी भाषाओं में उपलब्ध है? इतना लंबा चौड़ा प्रश्न था, आई होप कि आपको समझ नहीं आया होगा। प्रश्न बोल रहा है कि आरोग्य सेतु को कितने भाषाओं में लॉन्च किया गया है अभी हाल ही में। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप लोग क्या करना है, आपको कमेंट में देना है। ओके दोस्तों, तो ये था हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे और ये था हमारा आज का करंट अफेयर्स का सेशन। तो आई होप कि आपको आज का सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो क्या करना है, एक प्यारा सा पसंद कर देना है, मतलब लाइक कर देना है वीडियो को, और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आपके लिए मंथली करंट अफेयर्स का वीडियो जल्द ही आने वाला है, तो हमारे साथ बने रहिए। ठीक है दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ। ओके, दवाई भी ढिलाई भी।